नमस्कार, आप देख रहे हैं khabardinbhar, मैं हूं शेख जुई। रुक करते हैं दिन भर की तमाम बड़ी खबरों की ओर। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlalsharma ने वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए पेश केंद्रीय बजट की सराहना करते हुए इसे विकसित भारत का लोक कल्याणकारी बजट बताया। bhajanlalsharma ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, विकसित भारत का लोक कल्याणकारी बजट प्रधानमंत्री narendramodi के कुशल नेतृत्व में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा प्रस्तुत किए गए केंद्रीय बजट को मैंने मुख्यमंत्री कार्यालय में सुना। आखिरकार राजस्थान यूथ congress ने दो दिन चले मंथन के बाद निष्क्रिय पदाधिकारियों की छुट्टी कर दी। राजस्थान यूथ congress ने नेवासी विधानसभा अध्यक्षों को हटा दिया है। निष्क्रियता के चलते इन पदाधिकारियों को हटाया गया है। हटाए गए अध्यक्षों की जगह नए कार्यकारी अध्यक्ष लगेंगे। छियासठ नए कार्यकारी विधानसभा अध्यक्ष नियुक्त किए जाएंगे। राजस्थान की भजनलाल सरकार गहलोत सरकार की कई योजनाओं को बंद करने में लगी हुई है। पिछली सरकार की मुफ्त बिजली योजना पर भी संकट बना हुआ है। इस बीच भजनलाल सरकार ने इस योजना को लेकर बड़ा अपडेट दिया है। दरअसल भजनलाल सरकार ने साफ कर दिया है कि सौ यूनिट फ्री बिजली देने की स्कीम में अब नए लोगों को नहीं जोड़ा जाएगा। इस योजना को लेकर Bjp विधायक राधेश्याम बैरवा ने विधानसभा में सवाल पूछा था, जिसके जवाब में सरकार ने जानकारी दी। भाजपा विधायक पब्बाराम बिश्नोई ने सदन में तृतीय श्रेणी के शिक्षकों के ट्रांसफर का मुद्दा उठाया। विधायक पब्बाराम बिश्नोई ने कहा कि क्या सरकार तृतीय श्रेणी शिक्षकों के तबादले की नीति बना रही है, जिस पर शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने गोलमाल जवाब दिया। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने कहा कि जो सौ परसेंट मूकबधिर और दिव्यांग है वो जहां कहेंगे वहां ट्रांसफर कर देंगे। झालावाड़ जिले के उपखंड क्षेत्र मनोहर थाना की ग्राम पंचायत कमखेड़ा में नालियों पर हो रहे अवैध अतिक्रमण पर ग्राम पंचायत ने चलाया पीला पंजा। मनोज कुमार मीणा ग्राम विकास अधिकारियों ने बताया कि ग्राम पंचायत में कुछ दिनों पहले कमखेड़ा बिजली ट्रस्ट के द्वारा शिकायत मिली थी कि मेन रोड से बालाजी मंदिर तक रोड की नालियों पर लोगों ने अतिक्रमण कर रखा है, जिससे दर्शन के लिए आने वाले श्रद्धालुओं को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। राज्य सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण के लिए चलाए जा रहे पौधारोपण अभियान को निरंतर आगे बढ़ाते हुए झालावाड़ जिला प्रशासन के निर्देशन में झालावाड़ शहर के सिटी फोर लेन के डिवाइडर पर आकर्षक पौधे लगाए जाने का कार्य प्रारंभ किया गया। की शुरुआत आज जिला कलेक्टर अजय सिंह राठौर द्वारा मिनी सचिवालय के सामने पौधा लगाकर की गई। आम आदमी पार्टी नेता और दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी आज राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश हुई। कोर्ट ने मानहानि के मामले में आतिशी को बीस हजार रुपए के बॉन्ड पर जमानत भी दे दी। बता दें, उन्हें भाजपा नेता प्रवीण शंकर कपूर द्वारा दायर मानहानि केस में तलब किया गया था।
congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि congress के न्याय के एजेंडे को ठीक तरह से कॉपी भी नहीं कर पाई modi सरकार। modi सरकार का नकलची बजट है। modi सरकार का बजट अपने गठबंधन के साथियों को ठगने के लिए आधी अधूरी रेवड़ियां बांट रहा है ताकि एन डी ए बची रहे। ये देश की तरक्की का बजट नहीं, modi सरकार बचाओ बजट है। नीट यू जी परीक्षा के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है, जिसमें साफ कहा गया है कि नीट की परीक्षा को दोबारा आयोजित नहीं कराया जाएगा। उन्होंने नीट परीक्षा दोबारा कराने की मांग को खारिज कर दिया। इसके साथ कोर्ट ने यह भी कहा कि इस नतीजे पर पहुंचना कठिन है कि परीक्षा की पवित्रता भंग हुई या नहीं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने केंद्र सरकार के आम बजट को लेकर अपनी पहली प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि बजट भारत का पांच ट्रिलियन इकोनॉमी के लक्ष्य को पूरा करेगा। सी एम योगी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वीडियो शेयर करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री narendramodi के मार्गदर्शन में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने देश का आम बजट प्रस्तुत किया। ये बजट सर्वसमावेशी, विकास उन्मुखी, एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों की आशाओं, आकांक्षाओं और अमृतकाल के सभी संकल्पों की सिद्धि करने वाला है। आज khabardinbhar में इतना ही। दिन भर की तमाम खबरों के साथ आपसे फिर रूबरू होंगे। शुक्रिया।